हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है। कैसे हैं आप सब? देखिए, हम आपको blouse का design बता रहे हैं। blouse अपने लंबाई से cutting कर लेना है फ्रेंड्स। आर्म होल छः इंच का cutting करना है। ढाई इंच गले का चौड़ाई है, दस इंच गले का लंबाई है फ्रेंड्स। तीन इंच यहाँ से चौड़ाई लेते हुए इस मार्क से मिला लेंगे। और यहाँ पर गोल गला है फ्रेंड्स, नेट का blouse है और गोल गला है। और इस गले को कट कर लेंगे। देखिए ऐसे। और कभी भी कपड़ा काटते समय ऐसे पिन से सेट करके काटना चाहिए कि कपड़ा हमारा अस्तर और कपड़ा थोड़ा भी इधर उधर ना हो। और ऐसे सीधे blouse पीस रख करके उस पर अस्तर लगा करके फिर पिन से हम सेट कर देंगे कि सिलाई करते समय कपड़ा भी इधर उधर ना हो और बहुत फिनिशिंग के साथ blouse बन के रेडी होगा। और देखिए जो एक्स्ट्रा बॉर्डर है उसी पर हम सिलाई करेंगे। देखिए अब इसे हम सीधा करके यहाँ पर हम नीचे चाप सिलाई लगा देंगे। कभी भी कपड़ा और अस्तर को दोनों को अच्छे से मिला करके पिन को सेट करना है। और देखिए हम गले पर पाइपिंग बनाने के लिए दो तिरछा पट्टी ऐसे कट करी हूँ और यहाँ पर तिरछे ज्वाइंट के साथ इसे जोड़ना है फ्रेंड्स। देखिए ऐसे। और यहाँ पर हम जो भी कॉर्नर एक्स्ट्रा है उसे हम कट करके ऐसे डबल फोल्ड में करके गले पर ऐसे रख करके हम सिलाई लगा लेंगे। देखिए ऐसे अच्छे से मिलाते हुए हम पूरे गले पर इसी तरह कपड़े को सिलाई कर देंगे। और जो भी थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेना है, क्योंकि ज़्यादा कपड़ा पाइपिंग हमारा मोटा हो जाएगा और अच्छा नहीं दिखेगा। इसके लिए जो भी एक्स्ट्रा थोड़ा बहुत कपड़ा है उसे कट करके हम रेडी कर लेंगे। और सिलाई को अंदर को लेते हुए हम कपड़े को ऐसे मुड़ाएंगे तो हमारा ये टाइट पाइपिंग बनेगा। देखिए कभी भी फ्रेंड्स पाइपिंग बनाते समय आराम से बनाना चाहिए, पाइपिंग के ऊपर सिलाई नहीं चढ़ना चाहिए। और इसी तरह हम पूरे गले पर पतला पाइपिंग बना करके रेडी कर लेंगे। सिलाई पाइपिंग में आएगा तो सिलाई हमारा पतला और मोटा टाइट बनेगा तो और अच्छा दिखेगा फ्रेंड्स। देखिए ऐसे एकदम गोल गला है फ्रेंड्स। अब इस पे डिज़ाइन बताएंगे कैसे बनाना है। इसके लिए हम ऐसे कपड़ा ले लेंगे। कपड़े का चौड़ाई साढ़े तीन इंच है।
और इसे हम ऐसे सिलाई कर देंगे। अब हम इसे सुई धागे की मदद से इसे सीधा कर देंगे तो सिलाई अंदर को चला जाएगा और बहुत सुंदर लुक भी आ जाएगा। देखिए ऐसे। अब हमारा ये ब्लाउज नेट वाला है तो हम हाथ की मदद से ऐसे फैला करके कर देंगे तो ये फिनिशिंग हो जाएगा। लेकिन जो कपड़े पर बनाएगा उसके लिए प्रेस लगा करके अच्छे से सिलाई बीच में करके प्रेस कर देना है। और देखिए फ्रेंड्स, आधा आधा इंच हम ऐसे चुन्नट मारेंगे, चुन्नट हमारा पास में ही रहेगा और नहीं बन पाएगा तो फ्रेंड्स ऐसे सुई की मदद से हम चुन्नट ऐसे डाल सकते हैं। इसी तरह हम ऐसे डोर एक एक फ्लावर ऐसे हम सेट कर देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, एक और कर लेना है कि दोनों साइड गले को दोनों साइड लगाना है, एक इधर से और एक दूसरे साइड से यहाँ तक। दो कपड़े में हम चुन्नट के साथ रेडी कर लेंगे और ऐसे मिलाते हुए हम बीच में मार्क लगा लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, जो सिलाई है वो हम नीचे रखेंगे और जो फिनिशिंग बैठा है उसे ऊपर ऐसे करके सिलाई कर देंगे। जिस तरह गले का शेप है उसी राउंड में हम इस चुन्नट वाले को घुमाते हुए लेस लगा देंगे गले पर। और दूसरे साइड भी हम लगाना है, यहाँ पर एक इंच चुन्नट नहीं रखना है बीचों बीच में। यहाँ पर एक और डिज़ाइन बनेगा फ्रेंड्स। देखिए दोनों साइड लग गया है। अब जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेना है। और देखिए हम बीच में एक फ्लावर बना करके इसमें लगाएंगे। उससे पहले है जो सिलाई है उस पर हम पतला सा लेस ऐसे गोल राउंड में सेट कर देंगे। देखिए ऐसे। अब यहाँ फ्लावर के लिए कपड़ा हमारा ये तीन इंच का कपड़ा है। देखिए ऐसे दो बार फोल्ड करके हम कॉर्नर पे सिलाई लगा देंगे।
इसी तरह मोड़ करके हमें छः फ्लावर के लिए छः ऐसे डिज़ाइन बनाना है। एक फ्लावर में छः ऐसे डिज़ाइन लगेगा और जो भी एक्स्ट्रा इसमें कपड़ा है उसे कट कर देना है। अब देखिए हाथ की मदद से ऐसे छोटा छोटा चुन्नट ले करके यहाँ पर सुई धागे से हम सिलाई कर देंगे। इसे अच्छे से टक देंगे फ्रेंड्स। इसी तरह हमें छः बना करके रेडी कर लेना है। आप चाहें तो सुई से ऐसे करके भी आप यहाँ दो तीन बार टकिंग करके सिलाई लगा देंगे। देखिए, ये जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसमें कट कर देना है। देखिए छः हो गया ये डिज़ाइन। अब सभी डिज़ाइनों को सुई धागे से ऐसे सबको एक ही में टकिंग कर देना है। देखिए, इस तरह टक, सभी को टक दी हूँ और दोबारा दूसरे साइड भी ऐसे करके हम ऐसे गोल राउंड इसे बना लेंगे। और सभी डिज़ाइनों में दोबारा पूरा टक करके हम मजबूती के साथ इसे रेडी करेंगे कि blouse में लगाने के बाद ये निकले ना, दोनों साइड हम ऐसे सिल देंगे। बहुत अच्छा blouse बन के रेडी हो रहा है फ्रेंड्स। उम्मीद है कि ये हमारा ब्लाउज डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आएगा तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप ब्लाउज डिज़ाइन देख करके बना सकें। देखिए ब्लाउज पीस पर हम ऐसे रख करके अब इसे सेट कर देंगे फ्लावर को। चारों तरफ से हम इसे अच्छे से blouse में भी टकिंग करेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, इस तरह हम अच्छे से टकिंग करके इसके ऊपर बीच में हम एक बटन सेट करेंगे। आप अपने अनुसार बटन यहाँ पर लगा सकते हैं। देखिए ऐसे। देखिए फ्रेंड्स, ब्लाउज बन के रेडी हो गया है। आप इसमें डोरी लगा लेना है फ्रेंड्स और पीछे ऐसे दो टक्स डाल लेना है। और मेरा चैनल है Shakuntla devi stitching 2021। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए फ्रेंड्स। मैं आपको अनेकों तरह के ऐसे ब्लाउज डिज़ाइन बताती रहूँगी। देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा है इसे मोड़ करके कितना अच्छा लुक आ रहा है ब्लाउज का। यहाँ पर देखिए मैं आपको डोरी भी सिल करके दिखा रही हूँ। इसमें बॉर्डर का जो कपड़ा बचा है उससे मैं ऐसे डोरी सिल देना है। बॉर्डर का न मिले तो आप ऐसे भी कपड़े से आप डोरी बना सकते हैं। कॉर्नर पे हल्का अंदर के साइड दाब करके ऐसे सिलाई करेंगे तो कभी भी फ्लावर का जो सिलाई है वो बाहर साइड नहीं दिखेगा। और दोनों को ऐसे सीध करके देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा लटकन बन के रेडी हो गया। मैं अनेकों लटकन बताई हूँ फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर जा कर के देख लीजिएगा। और देखिए यहाँ पर डोरी को ऐसे सेट कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, ब्लाउज बन के रेडी हो गया है। अच्छा लगे तो फिर फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मुझे सपोर्ट करिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके। Okay bye.